इट वस वीकेंड और हम सभी लोग अपने रूटीन से पक चुके थे तो हम लोगों ने वीकेंड गेट अवे प्लान किया क्यूंकि हमें दो ही दिन में ट्रावल करके वापस दिल्ली आना था तो हमें मुक्तेश्वल से जाधा अच्छा ओप्चन कुछ नजर नहीं आया और हमने ये जर्णी अपनी शुरू की दिल्ली से दिल्ली से हम लोग 12 बजे निकल लिए मुक्तेश्वर के लिए और सुभे पहुँच गए 8 बजे हम अपनी टेस्टेश्वर का लिया है तो अभी हम पहुच चुके हैं उस प्रॉपर्टी पे जहां पर हम स्टे करने वाले हैं लेट मी शो यूद प्रॉपर्टी और उसके बाद से मैं अपको अंदर का तूर की दूंगी so this is actually the place we are staying at its name is I guess Krishna Orchid Resorts and that's how it looks very nice very decent so before I mess up the entire room let me quickly give you a room tour this is our room 303 once you open this we have a cupboard here and then we have a washroom mirror shower area and then we have again another mirror and our luggage tv study table sitting area our bed and then we have the most beautiful part once we open this we have a balcony here the best part of the entire place and from here you get the best view and the Himalayan peaks are visible from here so now it's one hour we reached here at 8 o'clock at 8 o'clock at 8 o'clock at 8 o'clock and we kept a lot of cold and we were traveling all night so we took a little nap and now at 1 o'clock we are going out we are going out and we are going out and we are going out and we will have our lunch and then we will go to one or two places and by the way this resort is so beautiful यहां की लोकल्स ने हमें भालूगर्ड वटरफॉफॉल गूमने के लिए स्रजेस्ट किया तो हम लोग रस्ते में अपना लँच करने के बाद से निकल गए भालूगर्ड वटरफॉल की तरफ रास्ता काफी सुन्दर था तो हम लोग पहुंच चुके हैं बालुगर्ड वाटरफॉल के लोकेशन पे बेस लोकेशन पे और और गाड़ी अपने पीछे पाक कर दी है जिसका कोई पार्किंग का चार्ज नहीं है और हम लोग जा रहे हैं आगे गेट की तरफ यहां पे लग रहा है पचास रुपे का एंट्री चार्ज और यह है वाटरफॉल का रस्ता और यह रस्ता जो है बहुत अच्छी कंडिशन में नहीं है तो आप अपने कम्फटेबल शूस पहने इस रस्ते पर तो कुछ आदा सही रहेगा I would say preferably sports shoes it is exhausting I mean these 1200 meters are the steepest I've ever climbed but बहुत मजा आरह है व्यूस काफी अच्छे है थंडा सा वेदर है and we are enjoying it a lot so 20-minute की महनत के बाद से हम लोग यह पहुच चुक है finally and let me show you how this waterfall looks waterfall पे आदा घंटा पिताने के बाद से हम लोग वापस निकल पड़े रिसौर्ट की तरफ और यह हमने लिया है पहाड़ी नीम्बू भाइस में नीम्बू और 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 ओरेंज वाला वो सब एकट्टे आ रहा है वाला टैंजी टैंजी इंग बहुत बढ़िया और यह पहाड अब हम बापस आ चुके हैं रिसौर्ट के ठाप चुके हैं वाल्मोस्ट संसेट का टाइम हो चुका था तो हम लोगों ने चाय की चुस्कियों के साथ साथ संसेट का मजा लिया और खूब सारी कप्षब की तो इस तेन ट्वेंटी एट नाइट वी हैडा डिनर और अब जो दो कर दो करिए तो मारो